हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को विज्ञान से संबंधित कुछ रोचक जानकारियाँ दे रहा हूँ। चलिए तो शुरू करते हैं। हड्डियों में लगभग आठ प्रतिशत फास्फोरस होता है। ओजोन गैस से सड़ी मछली की तरह गंध आती है। जो ओजोन गैस होती है उसको सड़ी हुई मछली की तरह उसकी गंध आती है, मतलब वो महकती है सड़ी हुई मछली की तरह। स्थायी चुंबक बनाने के लिए इस्पात तथा अस्थायी चुंबक बनाने के लिए नर्म लोहे का प्रयोग किया जाता है। चुंबक के ठीक मध्य में चुंबकत्व नहीं होता, जो बीच में जो होता है चुंबक, चुंबकत्व उसमें नहीं होता है चुंबक में। दही में खट्टापन लैक्टिक एसिड के कारण होता है। संसार में सबसे तेज सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा बांस का पौधा होता है। वायु में नोबल गैस रेडॉन नहीं होती है। आलू चिप्स के पैकेजिंग में नाइट्रोजन गैस का उपयोग करते हैं। आलू चिप्स जो आप लोग खाते हैं पाउच, ठीक है ना, उसमें कौन सी गैस भरते हैं? नाइट्रोजन गैस भरते हैं। चौक का रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट होता है। चावल में अधिकतम कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। समुद्री जल में साधारण नमक दस प्रतिशत तक होता है। साधारण नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है। विटामिन के वसा में घुलनशील होता है। जीवों की रक्षा पराबैंगनी किरणों से ओजोन परत करती है। हवा का बुलबुला अवतल लेंस जैसा कार्य करता है। न्यूमोनिया रोग फेफड़ा को प्रभावित करता है। डेंगू ज्वर का कारण वायरस होता है। फलों को कृत्रिम विधि से पकाने के लिए एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। जो हम कृत्रिम तरीके से पकाते हैं, जब पेड़ में ना ना पके फल तो उन्हें कृत्रिम रूप से पकाया जाता है और उसमें एथिलीन गैस का प्रयोग होता है। विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता है। जल से बर्फ बनाना भौतिक परिवर्तन कहलाता है। ये ट्वेंटी क्वेश्चंस आप लोग अच्छे से पढ़ लें इन ट्वेंटी सेंटेंसेस को, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।